अस्सलाम welcome to shinaya news. उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। यूके की अहम तरीन अपडेट को आप लोगों के साथ शेयर किया जाएगा। इंग्लैंड यूरोपियन लोगों के लिए बहुत ही अच्छी और अहम खबर जारी हुई है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इकतीस दिसंबर 2020 से पहले पहले जिनके पास सबूत थे तो ऐसे लोग अप्लाई कर सकते थे 30 जून 2021 तक, लेकिन फिर इसके बाद हुकूमत ने यह फैसला किया और इस तारीख को बढ़ा दिया गया 28 जुलाई 2021 तक। और ये ख़ास करके ऐसे लोगों के लिए तारीख की मुद्दत को बढ़ाया गया जिनको कोई मसला पेश आ रहा हो, यानी कि कोई मजबूरी वगैरह जिसकी वजह से वो लोग अप्लाई नहीं कर सके। तो अब ऐसे लोगों के लिए खुशखबरी जारी हुई है। तो इस न्यूज़ की तफसीलात के मुताबिक जैसा कि ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशंस की जानिब से हुकूमत पर दबाव डाला जा रहा था और ख़ास तौर पर 65 ईयर्स वालों के लिए और 18 साल से कम उम्र बच्चों के लिए लाजमी तौर पर रियायत रखी जाए, क्योंकि वो अप्लाई नहीं कर सके थे। तो अब इस हवाले से अच्छी खबर ये आई है कि यूके होम ऑफिस के मिनिस्टर ने इंग्लैंड का सूबा वेल्स में दौरा किया और उन्होंने वहां पर अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में यूरोपियन नेशनल वालों से मुखातिब होकर कहा कि कोई मसला नहीं है कि अगर तारीख गुजर भी चुकी है तो आप लोग अप्लाई करें और इस जानिब से आप लोगों को कोई भी मुश्किल पेश नहीं आएगी। और मज़ीद उन्होंने कहा कि ये देखा जाएगा जिनके केस असल होंगे तो उनको लाजमी तौर पर स्टेटस दिया जाएगा। और मज़ीद इसके अलावा अब ऐसे लोगों को बहुत ही अच्छा मौका दिया जा रहा है और जो लोग अप्लाई नहीं कर सके और ख़ास तौर पर ये वेल्स में रह रहे हैं तो वो लाजमी तौर पर ये अप्लाई कर लें। और ये भी वाज़ेह रहे कि अगर आप किसी भी शहर में रह रहे हैं तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि उन्होंने ये वेल्स के लिए कहा, लेकिन अब ये कानून पूरे इंग्लैंड में हो जाएगा कि जिन्होंने अभी तक अप्लाई नहीं किया वो पूरे इंग्लैंड में जहां भी यानी जिस भी शहर में मौजूद है, ऐसे अफराद जिन्होंने ईयू सेटलमेंट स्कीम अभी तक अप्लाई नहीं की किसी मसले की वजह से, तो वो लोग अब अप्लाई कर सकते हैं। एक बार फिर से हुकूमत ने ये खुशखबरी ऐसे लोगों को सुना दी है। ये थी अहम तरीन अपडेट जो आप लोगों के साथ शेयर की गई है। उम्मीद करती हूँ कि पसंद आई होगी। फिर मिलती हूँ आप सबसे लेटेस्ट अपडेट में। तब तक आप सब अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thank you. खुदा हाफिज़।